छूट जाएगी तो हमारा।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए केंद्रीय मंत्री Mahendra Nath Pandey जी मौजूद है। सर, निर्मला सीतारमण ने बजट पेश किया है, अंतरिम बजट पेश किया गया। सबसे पहला सवाल, किस तरह से इस बजट को आप देख रहे हैं?
ये बजट बहुत ही सकारात्मक है और विकसित भारत के संकल्पों को और बल देने वाला है और जो नरेंद्र मोदी जी ने जो देश के युवाओं, गरीबों और किसानों और नौजवानों के लिए हर दृष्टि से उनकी समृद्धि का खाका खींचा है, अंतरिम बजट की मर्यादा में रहते हुए इसमें हर वो उपाय किए गए हैं जो इन सम, चारों लोगों को ताकत दे, महिलाओं को दे, युवाओं को दे, किसानों को दे, गरीबों को दे और हर कदम उसमें बढ़ाने के लिए भरोसा दिया गया।
सर, विपक्षी पार्टियों का आरोप है कि निराशाजनक बजट है। Akhilesh Yadav तो यहां तक कह रहे हैं कि भाजपा का विदाई बजट है, इसके बाद सरकार नहीं आने वाली है 2024।
अब Akhilesh को कोई आजकल उनके गार्जियन समझदार कम रह गए हैं। अब वो सारा देश और दुनिया देख रही है कि कितनी मजबूती से BJP संपूर्ण भारत में अपने प्रभाव का विस्तार करते हुए, स्वीकार्यता बढ़ाते हुए आगे बढ़ रही है। ये लोग अपने एक गठबंधन जिसको बड़े बाजे गाजे से पिछले आज तक यह गठबंधन न एक सार्वजनिक रैली कर पाया, न एक सार्वजनिक सामूहिक सभा कर पाया और न एक मर्यादित बैठक कर पाया। वह गठबंधन के एक प्रमुख नेता होते हुए इतनी हल्की बात कर रहे हैं। विदाई और निराशा कहाँ है, यह सारा देश देख रहा है और सामने 2024 में शानदार रिजल्ट के साथ नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं। ये पूरे देश और दुनिया का भरोसा है और भारत आर्थिक समृद्धि के रास्तों पर लगातार बढ़ता जा रहा है।
सर, इससे हटकर एक सवाल है, ज्ञानवापी परिसर में अगर हम तहखाने की बात करते हैं तो वहां पर पूजा शुरू कर दी गई है, लेकिन दूसरी तरफ मुस्लिम पक्ष इसका विरोध कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट मुस्लिम पक्ष पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप हाई कोर्ट जाइए। किस तरह से इस पूरे मामले को आप देख रहे हैं?
देखिए, हम लोग माननीय न्यायालय ने जो निर्णय दिए हों और न्यायालय के ऊपर उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय जो निर्णय देंगे, हम लोग कानून के साथ हैं, उस कानून का सम्मानपूर्वक पालन करेंगे। जैसा अभी आपने Ayodhya में भव्य रामलला की, हाँ ये जरूर है कि हम लोग उसको भव्यता के साथ करेंगे और उल्लास के साथ करेंगे, लेकिन माननीय न्यायालय के जो कदम हो हम कानून के साथ ही हैं, उसी के साथ चलेंगे।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि बजट जो पेश किया गया है इसमें सभी वर्गों का ध्यान खास तौर पर रखा गया है, जिसमें महिलाएं भी हैं, युवा युवा भी हैं और किसान भी शामिल हैं। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।